हेलो एवरीवन, मेरा नाम है खान और आप देख रहे हैं Logic Trading. इस वीडियो में हम सीखेंगे ऑल अबाउट इंड्यूसमेंट के बारे में। इंड्यूसमेंट क्या है, उसको कैसे यूज़ करें और उसको हम किस टाइप से आइडेंटिफाई कर पाएंगे, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन है जो ज़्यादातर लोगों ने पूछा है। और I already make a video इस पे, इस टॉपिक पे मैंने पहले भी वीडियो बना दी है, तो आपको और ज़्यादा सिंप्लीफाई करके बताता हूँ इस वीडियो में कि हम किस तरीके से हम इंड्यूसमेंट को आइडेंटिफाई कर पाते हैं और इसका क्या वर्क है और हम किस टाइप से इसको यूज़ कर सकते हैं to identify structure, to identify entry. Inducement का बेसिकली जो मेन पर्पस होता है टू इंड्यूस अ पीपल, एक ऐसा स्पेसिफिक पॉइंट जहाँ पे लोग इन, लाइक इंड्यूस होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं for buy and sell and looking for reversal, तो उस पॉइंट को हम इंड्यूसमेंट कहते हैं। इसको हम थोड़ा सा स्ट्रक्चर पे समझेंगे और थोड़ा सा ड्राइंग से समझेंगे, जिससे आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी। तो सबसे पहले इसको थोड़ा ड्राइंग से समझ लेते हैं कि एक्चुअल में इंड्यूसमेंट कहाँ पे होता है, किस टाइप से क्रिएट होता है और हम इसको कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे। देखो जब देखो जब भी मार्केट आपका बुलिश ट्रेंड में है या फिर बेरिश ट्रेंड में है और मार्केट एक हायर हाई या फिर लोअर लो क्रिएट करता है तो वो इंड्यूसमेंट के बाद ही क्रिएट होता है। या फिर जब भी हम एंट्री लेते हैं फॉर बाय एंड सेल, उसमें भी आपका इंड्यूसमेंट का रोल सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। अगर फॉर एग्जांपल के लिए हम माने आपका ट्रेंड जो है वो बुलिश है और कंटिन्यू ऊपर की तरफ राइज कर रहा है, तो ये एक बुलिश ट्रेंड है। एक्चुअली ये एक सिंगल लेग मूव है। राइट नाउ यहाँ पे किसी भी टाइप का इंड्यूसमेंट क्रिएट हुआ ही नहीं है, राइट। तो हम यहाँ पे कोई भी हायर हाई या फिर हायर लो कंसीडर नहीं कर सकते। आपको वेट करना रहेगा यहाँ पे कि मार्केट आपके पुल बैक को ले, वही पुल बैक आपका इंड्यूसमेंट का काम करता है। अगर यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ ड्रॉप करेगा और इस लो को ब्रेक करा या स्वीप करे या क्लोज करे, कुछ भी कर दे, वो आपका इंड्यूसमेंट का काम करेगा। और जब ये लो आपका मार्केट ले लेगा तब जाकर के आपका हायर हाई कंफर्म होगा, राइट। अगर मैं इसको इस तरीके से मार्किंग करता हूँ, राइट, यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आपका हायर हाई क्रिएट हुआ है वो इस पॉइंट पे हुआ है, ओके। यहाँ पे क्यों हुआ है? क्योंकि मार्केट ने जो आपका पुल बैक है वो इस पॉइंट पे लिया है, राइट। अभी ये आपका हो गया इंड्यूसमेंट। अब ये इंड्यूसमेंट क्यों हो गया? क्योंकि मार्केट ने इस लो को ब्रेक किया, क्योंकि जो भी लोग यहाँ पे बाय करते हैं, बिकॉज सब लोगों को ये लगता है, एक्सपेक्टेशन होती है कि मार्केट बुलिश है और मार्केट हायर हाई क्रिएट कर रहा है और पुल बैक पे हम बाय करेंगे। तो उस केसेस में ये रहता है कि मार्केट आपको एक इंड्यूस करता है एक अगेंस्ट डायरेक्शन में जाने के लिए या फिर ट्रैप करता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, हायर हाई ये ब्रेक हो रहा है, यहाँ पे लोग बाइंग कर रहे हैं और यहाँ पे भी रिएक्शन मिला, फिर फेल हो गया। अब क्या हुआ, जो लोग यहाँ पे बाय करते हैं उनके स्टॉप लॉस इसके नीचे होते हैं।
मार्केट ने लिया और फिर मार्केट ऊपर गया। तो इस तरीके से ये वर्क करता है। दूसरा ये रहता है कि अगर मार्केट इस तरीके से बुलिश जा रहा है और यहाँ पे अगर मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ यहाँ से, अब आप देखोगे तो ये एक चैनल टाइप का पैटर्न है जो कि एक रिवर्सल पैटर्न होता है। इसमें क्या हुआ, ये ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पे लोग सेल के लिए एक्सपेक्ट करेंगे। उसके बाद क्या रहता है, सेम सिचुएशन, ये फेल्ड हुआ और फिर मार्केट ऊपर गया। ओवरऑल अगर आप एक डायरेक्शन देखोगे, सबसे मेन रहता है कि आप किसी भी स्टॉक या फिर किसी भी मार्केट में एनालिसिस कर रहे हो या ट्रेड कर रहे हो, उसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट ये है कि आप उसका डायरेक्शन देखो, ओवरऑल डायरेक्शन क्या है। अगर मार्केट में बुलिश डायरेक्शन है और वहाँ पे कोई भी बेरिश पैटर्न बनना है तो आपको अलर्ट होना है, वहाँ पे आपको ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि अगर प्रो ट्रेंड में आपका कोई भी बेरिश इंडिकेशन मिल रहा है, राइट, तो वो ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि आपको वहाँ पे ट्रैप हो गई। इसलिए आपका अगर मार्केट में बुलिश ट्रेंड है तो वहाँ पे बुलिश ही पैटर्न या फिर बुलिश स्ट्रक्चर या बुलिश के सिनारियो ज़्यादा देखने को मिलेंगे और वो ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी रहेंगे। क्योंकि यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे एक चीज़, मार्केट का जो डायरेक्शन है वो बुलिश है, बट पैटर्न यहाँ पे क्या हुआ है, एक बेयरिश फॉर्म हुआ है यहाँ पे। इसका मतलब क्या है कि ये एक इंडिकेशन है फॉर रिवर्सल के लिए, बट टेक्निकली अगर आप इसको समझोगे तो ये सिर्फ इंडिकेशन आपको ट्रैप कर रहा है, यहाँ पे किसी भी टाइप का बेरिश नहीं, क्योंकि आपका जो प्रो ट्रेंड है वो बुलिश है और जब प्रो ट्रेंड बुलिश है तो उस केसेस में क्या रहेगा, आपके जो बेरिश पैटर्न होंगे या फिर बेरिश आपका जो भी थ्योरी रहेगी, लाइक जहाँ हम बाय सेल कर रहे हैं, ये आप हर एक चीज़ में अप्लाई कर सकते हो, like in a smart money concept, price action या फिर कोई भी आपकी स्ट्रेटेजी, हर जगह ये सेम चीज़ काम करेगी, राइट। तो यहाँ पे जो चीज़ें काम करती हैं, लाइक बुलिश पैट मार्केट है और बेरिश पैटर्न बनना है, तो यहाँ पे आपको अवॉइड करना है। लेकिन अगर आप दूसरे एक पर्सपेक्टिव से देखोगे तो आपका ये एक बुलिश पैटर्न भी है यहाँ से, राइट। तो यही चीज़ आप एक दूसरे एंगल से देखोगे तो ये आपका बुलिश है, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड बुलिश है, तो आपको बुलिश चीज़ पे ध्यान देना है, ना कि बेरिश पे। अगर आप बेरिश पे जाओगे ट्रैप हो जाओगे। दिक्कत ये आती है कि जब भी मार्केट ट्रेंड लाइन ब्रेक करती है या ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन, डायरेक्टली लोग बाय कर लेते हैं बिना केयर किए कि मार्केट का डायरेक्शन बुलिश है या बेरिश है, ठीक है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया और जब मार्केट इंड्यूसमेंट लेता है तभी जाकर के आपका हायर हाई कंफर्म होता है, और जब प्रीवियस हाई ब्रेक होकर के इसके अब क्लोजिंग दे देता है तो ये आपका हो जाता है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, यानी कि मार्केट का जो डायरेक्शन है अब वो बुलिश हो गया है, मार्केट में अब डायरेक्शन चेंज हो गया है, राइट। और जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता है, कंटिन्यूशन है, यानी कि मार्केट कंटिन्यू ऊपर जा रहा है, तब जा करके आपका जो हायर लो है वो कंफर्म होता है इस पॉइंट पे। तो ये जो पॉइंट है आपका, ये हो गया आपका हायर लो, राइट, क्योंकि मार्केट अब कंफर्म कर दिया है कि मार्केट में नया हाई क्रिएट हो गया है, नया ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया। अब आपको वेट करना होगा अगेन इंड्यूसमेंट का। अब इस केसेस में हम आइडेंटिफाई करें तो आपका इंड्यूसमेंट कहाँ पे है, यहाँ पे दो पुल बैक हैं, राइट, और ये आपको आफ्टर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर ही देखना है। ऐसा नहीं कि सिर्फ स्वीप कर दिया तब भी इंड्यूसमेंट, नो, आपको कैंडल क्लोजिंग होना ज़रूरी है और ये हायर टाइम फ्रेम के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है। लोअर टाइम फ्रेम की सिचुएशन दूसरी रहेगी, बट ये हायर टाइम फ्रेम की मैं बता रहा हूँ आपको। तो इस केसेस में आपका जो इंड्यूसमेंट रहेगा वो रहेगा आपका पहला पुल बैक जो कि यहाँ पे है, राइट, क्योंकि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर यहाँ पे हुआ, अब पुल बैक आपका फर्स्ट पुल बैक यहीं पे है, अगर ये मार्केट यहाँ पे लाइक एक और पुल बैक यहाँ पे क्रिएट कर देता है, कुछ इस टाइप से मार्केट नया पुल बैक किया और उसके बाद ऊपर गया, इस टाइप से ऊपर जाता रहे, तो क्या होगा, आपका इंड्यूसमेंट कहाँ पे रहेगा, यहीं पे रहेगा? नहीं, आपका इंड्यूसमेंट भी ट्रांसफ़र होते जाएगा ऊपर की तरफ। यानी कि जब तक मार्केट आपका पहला पुल बैक नहीं लेगा तब तक आपका हायर हाई कंफर्म नहीं होगा। तो फॉर एग्जांपल मार्केट ने यहाँ पे पहला पुल बैक लिया और पहला पुल बैक लेने के बाद में ही आपका जो स्ट्रक्चर है वो कंफर्म होगा इस टाइप से, राइट। अब ये प्राइस आपका डिसीजनल पीआई पे जा भी सकता है या फिर आपके जो एक्सट्रीम पीआई है वहाँ पे जा सकता है और फिर उसके बाद में कंटिन्यू ऊपर की तरफ राइज कर सकता है, कुछ इस टाइप से। एक्सपेक्टेशन जो रहती है वो कुछ इस टाइप से रहती है, राइट। ये आपका नया हायर हाई कंफर्म हो जाएगा और ये पॉइंट आपका नया हायर लो कंफर्म हो जाएगा इस पॉइंट पे, राइट। अब ये यहाँ पे क्यों होगा, क्योंकि मार्केट ने अगेन यहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर दिया है और जब मार्केट ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर देगा तो यानी कि ये जो स्ट्रक्चर है वो कंटिन्यू राइज कर रहा है ऊपर की साइड में, तो ये जो आपका इंड्यूसमेंट है वो यहाँ पे रहेगा। और इस केसेस में आप देखोगे कि जो आपका इंड्यूसमेंट है वो कहाँ पे है, अगेन ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, फर्स्ट पुल बैक आपका इंड्यूसमेंट कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। तो ये जो प्रोसेस है वो सेम कंटिन्यू ऊपर की तरफ चलता रहेगा जब तक कि आपका मेन लो ब्रेक ना हो जाए, राइट। अब काफ़ी दिक्कत ये आती है कि मार्केट ने आपका लाइक फॉर एग्जांपल यहाँ से ब्रेक किया, इंड्यूसमेंट लिया और फिर मार्केट नीचे की तरफ राइज किया। अब यहाँ पर जो आपका मेन लो था उसको ब्रेक कर दिया और यहाँ पे चौक क्रिएट कर दिया, यानी कि चेंज ऑफ कैरेक्टर हो गया और ये हायर टाइम फ्रेम का चौक है। और जब हायर टाइम फ्रेम का चौक क्रिएट होता है तो उस केसेस में आपका मेन लाइक के आपका जो आफ्टर चौक जो हायर टाइम फ्रेम का होता है उसमें आपका एक कैंडल क्लोजिंग होना ज़रूरी रहता है, उसमें स्वीप नहीं चलेगा। लोअर टाइम फ्रेम में पॉसिबल होता है बट हायर टाइम फ्रेम में नहीं, क्योंकि हम उसमें एंट्री लेते हैं तो वहाँ पे स्वीप भी काम कर जाता है लोअर टाइम फ्रेम में, बट हायर टाइम फ्रेम में यहाँ पे कैंडल क्लोजिंग होना ज़रूरी है, तब जा करके आपका ये वैलिड चौक होगा, राइट। अब यहाँ पे सिनारियो एक रहेगा कि यहाँ पे इंड्यूसमेंट आपका कहाँ पे रहेगा, तो इंड्यूसमेंट आफ्टर चौक जो भी आपका फर्स्ट पुल बैक रहेगा वो आपका ऐसा इंड्यूसमेंट का काम करेगा, क्योंकि अब आपका जो एक्सपेक्टेशन है वो चेंज हो गया है, मतलब आपका जो भी पर्सपेक्टिव आपने बनाया था बुलिश था वो अब बेरिश हो गया है। अब आपको क्या है एक बेरिश पर्सपेक्टिव से देखना है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये इंड्यूसमेंट काम करेगा। ये तो एक स्ट्रक्चर बेसिस पे इंड्यूसमेंट हो गया, जहाँ पे हम स्ट्रक्चर मार्किंग करते हैं उस केसेस में आपको इंड्यूसमेंट की ज़रूरत होती है। अब एक दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि एक माइनर इंड्यूसमेंट होता है, एक होता है मेजर इंड्यूसमेंट, उसको हम कैसे रिजॉल्व करें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है। देखो माइनर और मेजर में एक छोटा सा फ़र्क ये है, आप शेप एंड साइज से भी लगा सकते हो। दूसरा आप ऐसे समझ सकते हो, जब भी मार्केट आपका बुलिश है या फिर बेरिश है, उसमें जो पहला पुल बैक होगा लाइक वो आपका एक स्मॉल पुल बैक भी हो सकता है, एक मेजर पुल बैक भी हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे अगर हम एक एक्सपेक्टेशन करें, ये आपका एक स्मॉल पुल बैक है और ये आपका एक लार्जर पुल बैक है, राइट, कुछ इस टाइप से। तो यहाँ पे जो आप लोअर लो जो स्ट्रक्चर कंफर्म करोगे वो आपके फर्स्ट स्मॉल पुल बैक पे भी कर सकते हो। बट जब आपको एंट्री लेना होगा तो उस केसेस में ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि जो आपका एक लार्जर पुल बैक आपका क्रिएट किया उसको ब्रेक करे, स्वीप करे या फिर उसको ब्रेक करे और जो भी आपका अनमिटिगेटेड पीवाई है वहाँ पे मिटिगेशन दे और फिर हम वहाँ पे एंट्री बनाएं, राइट। तो वो आपका हो जाता है मेजर इंड्यूसमेंट। ये डिपेंड करता है कि आपका अगर शेप एंड साइज ज़्यादा है और उसकी लाइक दूरी काफ़ी, डिस्टेंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि इस लोअर लो से लेकर के इस लोअर हाई के बीच की जो डिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है, उस केसेस में इसका यूज़ किया जाता है, राइट, मेजर एंड माइनर का। अदरवाइज मोस्टली जो रहता है कि आपका जो इंड्यूसमेंट, जो आपका पहला पुल बैक होता है उसको लेने के बाद आपके जो भी अनमिटिगेटेड ऑर्डर फ्लो या फिर ऑर्डर ब्लॉक होते हैं उनको मिटिगेट करने के बाद ही आपको सेटअप मिल जाएगा। लेकिन ये बहुत कम केसेस में यूज़ किया जाता है, बट आपको समझना ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप इसमें इंड्यूसमेंट का मार्किंग कर सकते हो। अब हम चलते हैं थोड़ा सा चार्ट पे, वहाँ पे एक्सप्लेन करते हैं कि इसको हम किस तरीके से आइडेंटिफाई कर पाते हैं to identify structure based on inducement. For example के लिए ये आपका बैंक निफ्टी का चार्ट है 15 मिनट का। आप देख सकते हो कि मार्केट का जो डायरेक्शन है वो बुलिश है। ये पीक पॉइंट से मैंने इसलिए है क्योंकि मार्केट में जब भी आपको स्ट्रक्चर मैपिंग करनी होती है तो जहाँ से मार्केट में एक डाउनफॉल आना स्टार्ट हुआ है उस पॉइंट से स्टार्ट किया था, या फिर जहाँ से मार्केट में राइज होना स्टार्ट हुआ है तो वहाँ से स्टार्ट किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका हाईएस्ट पॉइंट था जहाँ से मार्केट अपने बैंक निफ्टी ने 15 मिनट में एक, एक लॉन्ग टर्म, एक हायर टाइम फ्रेम में एक नया ऑल टाइम हाई क्रिएट किया था, राइट। तो इसको हम एक 15 मिनट में एनालाइज करते हैं टू मार्किंग स्ट्रक्चर, इंड्यूसमेंट, ठीक है, और किस तरीके से हम इसमें पीआई का भी आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जो प्रीवियस एक रिसेंट हायर हाई क्रिएट हुआ था वो इस पॉइंट पे हुआ था, ठीक है। ये आपका एक हायर हाई यहाँ पे क्रिएट हुआ और हायर हाई क्रिएट होने के बाद में आपका इंड्यूसमेंट लिया। अब इंड्यूसमेंट कहाँ पे लिया, यहाँ पे आपको समझना होगा माइनर और मेजर में क्या डिफरेंस होता है। देखो ये आपका हायर हाई क्रिएट हुआ, अब इस हायर हाई क्रिएट होने के बाद आपका जो पहला पुल बैक है वो कहाँ पे है, यहाँ से देखोगे ये पूरा एक लार्ज पुल बैक है और ये इसके यहाँ स्मॉल पुल बैक है। तो इसमें जो पहला पुल बैक है वो आपका माइनर होता है क्योंकि ये इसी का पार्ट है, और जो एक्चुअल में मेजर है वो ये वाला है, यानी कि ये पूरा एक बड़ा पार्ट है इस टाइप से। तो ये आपका एक मेजर और माइनर का डिफरेंस होता है, माइनर सा, ठीक है, और ये आपका माइनर इंड्यूसमेंट होता है। तो बेसिकली जब भी मार्केट आपका माइनर ले ले या फिर मेजर ले ले, आपका हायर हाई है वो कंफर्म हो जाता है। तो यहाँ पे जो आपका मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया, अब इंड्यूसमेंट लेने के बाद आपका हायर हाई कंफर्म हो गया, और अब हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे, हम एक्सपेक्ट करेंगे कि आपका जो प्राइस है वो किसी पीवाई पे मिटिगेट कर दे या फिर वो स्वीप कर दे या फिर चौक फ्लिप, कुछ ऐसा रिवर्सल इंडिकेशन मिल जाए जहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकें प्राइस का मिटिगेशन हो, ऑर्डर फ्लो, ऑर्डर ब्लॉक या फिर कुछ भी ऐसा, तो वहाँ पे हम मार्केट में नया मूव ऊपर को हमें देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे जनरली क्या हुआ, इंड्यूसमेंट देने के बाद मार्केट पुश किया बट यहाँ से रिएक्ट किया। अब यहाँ से रिएक्ट क्यों किया, इसका रीज़न समझो। अगर आप लेफ्ट साइड में यहाँ पे स्क्रॉल करोगे देखोगे ये मार्केट का gap up and gap down था, यानी कि मार्केट ने यहाँ से गैप अप गैप डाउन किया था, तो मार्केट ने उसको फिल किया है, ये वाला जो गैप है, राइट।
ये गैप मार्केट ने फिल किया उसको, और जब मार्केट उसको फिल करके ही ऊपर जा रहा है, मार्केट ने इंड्यूसमेंट तो ले लिया, मार्केट आपका बुलिश है, इंड्यूसमेंट लिया, आपका गैप फिल किया और फिर हम यहाँ पे लोअर टाइम फ्रेम में जाकर के यहाँ पे एंट्री बना सकते हैं, राइट। तो ये इस तरीके से काम करता है। अगेन क्या हुआ, मार्केट ने आपका प्रीवियस हाई ब्रेक किया और इसके अबव क्लोजिंग दी, और जब प्राइस इसके अबव क्लोजिंग देगा तो इसका मतलब मार्केट में जो है अब एक कंटिन्यूशन आ रहा है, ऊपर की तरफ मार्केट जा रहा है और आपका जो हायर लो पॉइंट था वो आपका कंफर्म हो गया है यहाँ पे। और जब आपका हायर लो कंफर्म हो गया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंफर्म हो गया, अगेन हमको क्या देखना है यहाँ पे, इंड्यूसमेंट। इंड्यूसमेंट मतलब पहला पुल बैक, जो पहला पुल बैक होगा वो आपका इंड्यूसमेंट होगा। सेम चीज़ अगर आप यहाँ पे देखोगे, after break of structure first pull back कहाँ पे, ये वाला, ठीक है। और इंड्यूसमेंट हमेशा लेफ्ट साइड में होता है, जिस साइड में स्ट्रक्चर ब्रेक होता है, इस साइड में नहीं होता है। काफ़ी लोग रॉन्ग जो इंड्यूसमेंट मार्किंग करते हैं कि यहाँ पे इंड्यूसमेंट हो गया, ये इंड्यूसमेंट नहीं है, राइट, क्योंकि ये इसका पार्ट है, यहाँ नहीं है। ये जो एक्चुअल स्ट्रक्चर है वो इस साइड में है, जिस साइड में स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ है, तो हमें इस साइड का ही लेना है जहाँ से स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ है, राइट। तो ये पहला पुल बैक आपका इंड्यूसमेंट का काम करेगा और जब मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया तभी हम यहाँ पे बाय एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब बाय कहाँ पे एक्सपेक्ट करेंगे, हमें सबसे पहले देखना होता है order flow, unmitigated order flow हो या ऑर्डर ब्लॉक हो या गैप अप गैप डाउन हो, अगर हम निफ्टी या फिर स्टॉक में ट्रेड करते हैं, राइट, क्योंकि फॉरेक्स क्रिप्टो में तो गैप अप गैप डाउन होते नहीं, बहुत कम देखने को मिलते हैं। तो मेजोरिटी क्या रहता है कि मार्केट आपका इंड्यूसमेंट लेने के बाद या तो ऑर्डर फ्लो मिटिगेट करेगा आपका सबसे मेन, उसके बाद में अगर ऑर्डर फ्लो मिटिगेट हो चुके हैं सारे तो फिर ऑर्डर ब्लॉक पे काम करेगा या इम्बैलेंस या फिर gap up and gap down, ठीक है। तो इस तरीके से प्राइस मिटिगेशन होती है। तो प्राइस ने इंड्यूसमेंट लिया और इंड्यूसमेंट लेने के बाद में जो आपका फर्स्ट ऑर्डर फ्लो था जहाँ पे, राइट, उसको यहाँ पे मार्केट ने दिया, इसको मिटिगेट किया, क्योंकि last selling move before this buy यही मूव है, तो प्राइस ने इसी को मिटिगेट किया और फिर मार्केट ऊपर गया। अगर हम इससे लेफ्ट साइड में देखें, यहाँ पे कुछ भी ऐसा हो जो यहाँ पे लगता हो कि ऑर्डर फ्लो है, अनमिटिगेटेड है कुछ भी यहाँ पे, तो आप देख सकते हो ये वाला पॉइंट, राइट, ये last selling move before the buy था जो कि ऑलरेडी मिटिगेट किया, यानी कि पुल बैक यहाँ से मार्केट आया और इसको यहाँ से मिटिगेट कर दिया। इसका मतलब इसका कोई यूज़ नहीं है। और इससे पहले वाला अगर आप पुल बैक देखोगे तो ये है जो कि ऑलरेडी मिटिगेट हो गया, यानी कि last selling move before this buy which is already mitigate here. तो यानी कि सब कुछ मिटिगेट हो गया, हमारे पास सिर्फ एक यही पुल बैक था जो कि अनमिटिगेटेड है और यहाँ पे प्राइस ने मिटिगेट करके इसको ऊपर की तरफ रिएक्ट किया है। तो आफ्टर इंड्यूसमेंट फिर क्या होता है, मार्केट आपका हायर हाई कंफर्म कर देता है जो कि इस प्राइस पॉइंट पर हो गया, राइट। अगेन मार्केट ने इसको ब्रेक किया और इसके बाद क्लोजिंग दी, और जब मार्केट क्लोजिंग देगा फिर क्या होगा, आपका एक हायर लो कंफर्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मार्केट का जो डायरेक्शन है वो बुलिश है, राइट। अब आपको यहाँ पे सेम चीज़ अप्लाई करनी है कि आपका इंड्यूसमेंट कहाँ पे, इंड्यूसमेंट मतलब पहला पुल बैक, तो पहला पुल बैक यहाँ पे कहाँ पे क्रिएट हुआ है, यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे यही एक पहला पुल बैक है इस वाले प्राइस पॉइंट पे। ये क्यों वाला क्यों यहाँ पे है, क्योंकि यहाँ पे इस तरीके से पुल बैक किया अगेन एक हाई क्रिएट किया है, यानी कि इस हाई को ब्रेक कर दिया तो पहला पुल बैक आपका यही वाला बना, ठीक है। तो मार्केट जब आपका पहला पुल बैक लेगी तो फिर आपका एक हायर हाई कंफर्म हो जाएगा इस वाले प्राइस पॉइंट पे, राइट। अब ये वाला आपका हायर हाई कंफर्म हो गया, राइट। और अब आपको क्या करना है, यहाँ पे बाय करना है, राइट। बट बाय कहाँ पे करेंगे, यहाँ पे तो कोई पीवाई नहीं है। तो यहाँ पे क्या होता है, जब इंड्यूसमेंट स्वीप करता है तो हम वहाँ पे based on single candle order block के कंफर्मेशन पे यहाँ पे बाय करते हैं, या फिर मार्केट आपका जो भी अनमिटिगेटेड पीवाई है यहाँ पे मिटिगेट करता है तो फिर हम बाय करते हैं। बट प्राइस यहाँ पे नहीं आया, कंटिन्यू राइज किया ऊपर की तरफ, राइट। और यहाँ पे किसी भी टाइप का, यहाँ पे आप नोटिस करोगे ये जो आपका स्ट्रक्चर कंफर्म हुआ है यहाँ पे, ठीक है, ये काफ़ी ध्यान देने वाली बात है। यहाँ पे जब आपका हायर हाई कंफर्म हुआ और ये वाला जो पॉइंट है आपका, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाएगा और ये आपका हायर लो हो जाएगा, राइट। अब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद अगेन हमको चाहिए इंड्यूसमेंट। अब इस लेग में अगर आप नोटिस करोगे तो कोई भी यहाँ पे पुल बैक क्रिएट नहीं हुआ है, राइट। सिर्फ एक पुल बैक यहाँ पे क्रिएट हुआ है जो कि लास्ट वाला था, और फिर यहाँ पे इस तरीके से, तो ये एक सिंगल लेग मूव है। तो आपका जो टेक्निकली इंड्यूसमेंट होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पे। और इसी तरीके से आपका जो इंड्यूसमेंट है और बाकी की जो चीज़ें आपका हायर हाई है वो शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ से यहाँ पे पहुँच जाएगा, ठीक है। अब ये क्यों पहुँचता है, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे इस लेग में कोई इंड्यूसमेंट क्रिएट नहीं किया, उस केसेस में ये पहुँचता है, ठीक है। अगर यहाँ पे इंड्यूसमेंट क्रिएट होता तो यहाँ पे शिफ्ट नहीं होता, ये वाला जो इंड्यूसमेंट है वो चौक हो जाता है, ओके। अभी मार्केट ने आपका जो एक्सट्रीम, क्योंकि इंड्यूसमेंट के बाद में आपका सिर्फ यही एक अनमिटिगेटेड ऑर्डर फ्लो है जो प्राइस ने मिटिगेट किया और यहाँ से रिएक्शन दिया, ऊपर की तरफ निकल गया, राइट। अगर आप यहाँ पे सोच रहे हो कि ये वाला जो लाइक शेडो है वो यहाँ पे इस तरीके से स्वीप किया है, तो टेक्निकली ये जब होता है जब आपका कोई भी लाइक के प्राइस मिटिगेट करे, उसको स्वीप एक एडिशनल लिक्विडिटी ग्रैब करनी होती है, या फिर कुछ लाइक ऑर्डर ब्लॉक या फिर कुछ ऐसा अनमिटिगेटेड इम्बैलेंस मिटिगेशन करना होता है तब होता है, राइट। बट अगर मार्केट स्वीप करता है तो उस केसेस में वो सिनेरियो वैलिड बनता है फॉर बाय एंड सेल, क्योंकि वो इंडिकेशन होता है लिक्विडिटी ग्रैब का, ओके। और यहाँ पे जो इंडिकेशन एक्चुअली वो हुआ है वो सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि एक्सट्रीम पे अगर आप नोटिस करोगे तो आपका जो है ऑर्डर ब्लॉक है यहाँ पे एक्सट्रीम पे, राइट। तो इसलिए प्राइस ने उसको मिटिगेशन के लिए यहाँ पे किया है। बट टेक्निकली जब प्राइस आपका ऑर्डर फ्लो पे मिटिगेट करेगा और यहाँ पे आपको लोअर टाइम फ्रेम में जाकर के आप यहाँ पे एंट्री बना सकते हो और यहाँ पे आप डायरेक्ट एंट्री भी बना सकते हो, बट आपको जो स्टॉप लॉस है वो मेन लो के नीचे ही रखना है, क्योंकि आप जो बाइंग कर रहे हो वो एक्सट्रीम पीवाई पे कर रहे हो, क्योंकि इसके नीचे आप देखोगे कोई भी ऐसा एक्सट्रीम या फिर डिसीजनल पीवाई नहीं है, सिर्फ एक ही पॉइंट है वो यहाँ पे, जो कि एक एक्सट्रीम का भी काम करेगा और डिसीजनल का भी। अगेन मार्केट ऊपर गया और आपका हाई ब्रेक किया और हाई ब्रेक करने के बाद ये आपका हो गया अनदर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। अब यहाँ पे इस पॉइंट पे देखोगे तो मार्केट ने जस्ट इसका हाई स्वीप किया, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं है, ये सिर्फ एक लिक्विडिटी ग्रैब है। अगर प्राइस इसके नेक्स्ट अटेम्प्ट में इसके अबव क्लोजिंग दे देता है तो ये आपका नेक्स्ट ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो जाएगा जो कि वैलिड बनेगा कुछ इस टाइप से, राइट। तो अब जाकर के प्राइस यहाँ पे कंफर्म किया, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ और जो आपका हायर लो है वो इस प्राइस पॉइंट पे कंफर्म हो गया। ओके, तो अगेन सेम चीज़ आपको अप्लाई करनी है कि आपको आइडेंटिफाई करना कि आपका इंड्यूसमेंट कहाँ पे आफ्टर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। तो पहला पुल बैक इस केसेस में आप आइडेंटिफाई करोगे कहाँ पे है, राइट, क्योंकि ये वाला जो पुल बैक है यही आपका इंड्यूसमेंट का काम करेगा, क्योंकि आफ्टर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर यही पहला पुल बैक है। अगर मैं इसको थोड़ा सा ड्राइंग करूँ कुछ इस टाइप से, ओके, क्योंकि इसके बाद में जो भी ये सब कुछ बना है ये इंटरनल स्ट्रक्चर है और इंटरनल स्ट्रक्चर में आपको इंड्यूसमेंट आइडेंटिफाई नहीं करना है, इस तरीके से नहीं करना है कि आपका ये इंड्यूसमेंट है, ये इंड्यूसमेंट, ये इंड्यूसमेंट नहीं है। आपका इंड्यूसमेंट जिस साइड में स्ट्रक्चर ब्रेक होगा उसी साइड में कंफर्म होगा। ओके, तो ये आपका इंड्यूसमेंट हो गया। अब इंड्यूसमेंट होने के बाद यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि आपके अनमिटिगेटेड ऑर्डर फ्लो कहाँ पे है, आपका पीवाई कहाँ पे है जहाँ पे हम एक्ट कर सकें फॉर बाय एंड सेल। यहाँ से अगर आप बॉटम से स्टार्ट करोगे, क्योंकि मार्केट बुलिश है, तो यहाँ पे तो कोई भी ऐसा ऑर्डर फ्लो नहीं है जो कि अनमिटिगेटेड हो। ये वाला ऑर्डर फ्लो है जो कि इस मूवमेंट से मिटिगेट हो गया और ये वाला यहाँ से मिटिगेट हो गया और इसके एक बिटवीन बना है यहाँ पे, और ये जितने भी सारे ऑर्डर फ्लो हैं सारे मिटिगेट हो चुके हैं। ओके, तो जब मार्केट आपके किसी भी लाइक जो भी आपके पॉसिबल ऑर्डर फ्लो हैं वो मिटिगेट हो जाते हैं, तो उस केसेस में क्या होता है, आपको सिंपली वेट करना होता है आपका ऑर्डर ब्लॉक को मिटिगेट करे या फिर आपका कुछ ऐसा इम्बैलेंस बचा हो जहाँ पे प्राइस मिटिगेट करे तो हम वहाँ से एक्सपेक्ट कर सकें फॉर बाय एंड सेल। ठीक है, तो अब यहाँ पे ऑर्डर फ्लो तो सारे मिटिगेट हो चुके हैं। अगर आप ऑर्डर ब्लॉक की बात करोगे तो ऑर्डर ब्लॉक यहाँ से आपको रिफाइन करना होगा बॉटम से। तो यहाँ से अगर आप रिफाइन करोगे तो यहाँ पे किसी भी तरीके का कोई इम्बैलेंस नहीं है। यहाँ से अगर आप नोटिस करोगे तो कितने सारे unmitigated order flow order block हैं जो कि अभी बचे हैं। सबसे पहले ये वाला आपका ऑर्डर फ्लो यहाँ पे मिटिगेट हुआ और ये ऑर्डर फ्लो आपका इस टाइप से क्रिएट हुआ है जो कि लोएस्ट पॉइंट इसका यहाँ पे ब्रेक करके बनाया है जो कि इस पॉइंट पे है, राइट। तो ये आपका नेक्स्ट ऑर्डर फ्लो है जो कि अनमिटिगेटेड है, जहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि प्राइस अगर यहाँ पे मिटिगेशन करे तो हम यहाँ पे बाय कर सकते हैं। दूसरा इससे जस्ट अबव जाएंगे तो आपका ये वाला ऑर्डर फ्लो ये भी मिटिगेट हो चुका है और ये ऑर्डर फ्लो आपका अनमिटिगेटेड है। अभी ये अनमिटिगेटेड क्यों है? क्योंकि इसको मार्केट ने किसी ने भी यहाँ पे मिटिगेट नहीं किया है। तो यानी कि इन फ्यूचर अगर मार्केट यहाँ पे मिटिगेट करता है तो हम यहाँ पे एंट्री बना सकते हैं। तो बेसिकली हमारे पास में जो पीवाई हैं वो दो हैं, पहला डिसीजनल और दूसरा एक्सट्रीम। ओके, अगर पहले पे टैप करता है यहाँ पे कोई भी रिएक्शन देता है और यहाँ पे कोई भी कंफर्मेशन मिलती है तो हम यहाँ पे बाय कर सकते हैं, राइट। और दूसरा अगर ये फेल होता है, दूसरे पे टैप करता है और यहाँ पे भी कोई कंफर्मेशन मिलती है तो फिर हम बाय कर सकते हैं। अदरवाइज ये फेल होते हैं, यानी कि दोनों पीआई फेल हो जाते हैं, तो चांसेस रहते हैं कि मार्केट यहाँ से एक रिवर्सल लेगा या फिर आपका जो मेन लो है उसको स्वीप करके एक एक्सटर्नल लिक्विडिटी ग्रैब करेगा और फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक रिवर्सल एक ऊपर की तरफ जाने के लिए, ठीक है। तो अभी मार्केट का जो डायरेक्शन ओवरऑल वो बुलिश है और मार्केट ने अपना हायर हाई कंफर्म कर दिया क्योंकि मार्केट ने इंड्यूसमेंट ले लिया। अब इंड्यूसमेंट समझ गए, आफ्टर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर पहला पुल बैक और इंड्यूसमेंट के बाद ही एंट्री लेनी है, उससे पहले नहीं लेनी है, ठीक है। तो ये वाले जो जोन है आपके, ये पहला है, ये दूसरा है, एक्सट्रीम से आपको रिएक्शन मिला है और यहाँ पे आपको रिएक्शन एक अच्छा मूव मिला देखने के लिए, बट ये unable to create new higher high, ठीक है। तो इसने आपका जो हायर हाई है वो उसको फील्ड कर दिया एक नया हाई हाई क्रिएट करने में और मार्केट नीचे की तरफ ड्रॉप हो गया। और जो मेन आपका मेन लो है वो इस प्राइस पॉइंट पे है और इसको मार्केट अगर स्वीप करता है तो हम अगेन एक हाई एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे हमें एक डाउनफॉल देखने को मिलेगा। तो मार्केट ने फाइनली इसको चौक क्रिएट कर दिया है, यानी कि चेंज ऑफ कैरेक्टर यहाँ पे हो गया है, जैसे मैंने एक्सप्लेन किया था ऑन डायग्राम। अब ये चौक हो गया, इसका मतलब अब हम यहाँ से क्या एक्सपेक्ट करेंगे, अब मार्केट का जो डायरेक्शन है वो बेरिश हो गया है। अब हमें अगेन इंड्यूसमेंट चाहिए but to confirm a lower low. अगर यहाँ पे आप नोटिस करोगे तो आपका जो पहला पुल बैक है वो यहाँ पे है, राइट। अब ये पहला पुल बैक मार्केट ने लिया तो आपका क्या होगा, नया लोअर लो कंफर्म हो जाएगा इस पॉइंट पे। अगेन मार्केट ने इस लो को ब्रेक किया इस वाले पॉइंट से और ये क्या होगा आपका, ये आपका हो जाएगा ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। क्यों? क्योंकि ये चौक हो गया, ये break of structure. Break of structure generally indicate करता है to confirm, to continue trend, okay. और ये आपका हायर लो कंफर्म हो जाएगा क्योंकि मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर यहाँ पे कंफर्म कर दिया है। अगेन अब हमें क्या पे देखना है, हमें देखना है कि अगेन आपका नेक्स्ट इंड्यूसमेंट कहाँ पे है। आपका जो नेक्स्ट इंड्यूसमेंट होगा वो यहाँ पे होगा, राइट। अभी ये यहाँ पे क्यों होगा, क्योंकि ये वैलिड पुल बैक है, क्योंकि कैंडल ने प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक किया है तो ये वैलिड पुल बैक है। अगर मार्केट इसको ग्रैब करता है और मार्केट ऊपर जाता है और जो आपका अनमिटिगेटेड ऑर्डर फ्लो है last buying before the sell यहाँ पे, तो यहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि प्राइस हमें नीचे की तरफ ड्रॉप देखने को मिल सकता है। तो यही आपका last buying momentum before this drop है, जहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि प्राइस में लाइक ऊपर जाए और फिर यहाँ पे कोई मिटिगेशन होगा और लोअर टाइम फ्रेम में चौक फ्लिप मिले और फिर हम यहाँ से सेल एक्सपेक्ट कर सकते हैं और main low as a target रख सकते हैं इस टाइप से। तो इस तरीके से हम इसको मार्किंग कर सकते हैं। सो आई होप आपको काफ़ी समझ में आएगा कि इंड्यूसमेंट किस तरीके से काम करता है, इंड्यूसमेंट का मेन यूज़ क्या है टू मार्किंग द स्ट्रक्चर और कौन सा इंड्यूसमेंट हमें लेना है, कौन सा हमें पीवाई लेना है। ये काफ़ी सारे आपके जो आंसर है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाएंगे। मैंने पुटिंग ऑल टुगेदर पे एक ऑलरेडी वीडियो बना दिया है जो कि मैंने अपलोड किया है यूट्यूब पे, आप जाकर के इसको देख सकते हो, जहाँ पे मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है कि आपको स्ट्रक्चर मैपिंग से लेकर के इंड्यूसमेंट, पीवाई आइडेंटिफिकेशन और lower time frame entry execution तक सारा कुछ डिटेल में एक्सप्लेन किया है, तो आप जाकर के उसको देख सकते हो। मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है अपने यूट्यूब चैनल पर। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और इसी तरीके के वीडियो आपको रेगुलर मिल सके इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इस वीडियो में आज के लिए काफ़ी है और मैं मिलता हूं जल्दी आपको एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and happy trading.